कामेस मिख्च चरवर्मनी सिख्खा पदंस्मादियानी कामेस मिख्च चरवर्मनी सिख्खा पदंस्मादियानी उपोसत सील में मैंने आपको बताया था कि पंच सील में और उपोसत सील में ज्यादा अंतर नहीं होता पांच जो सील होते हैं, उनका जो तीसरा सील होता है, जिसमें कामेसु मिख्छा चारा जो होता है, कामेसु मिख्छा चारा वाला, उसमें ए बही चरिया होता है, जो मैंने आपको पहले बता चुका हूँ, और इसका जो छटा सील है, वो विकाल भोजना वेर्मनी सिख्छा पदंग समादयामी विकाल भोजना वेर्मनी विकाल भोजना क्या होता है? यानि कि विकाल भोजन करना अब पहले काल भोजन समझें कि काल भोजना क्या होता है? काल भोजना वो होता है जो समय से आप भोजन करते हैं समय से भोजन करने का मतलब है कि आपने एक तो उस समय भोजन करना है जो विने के नियम में निर्धारित है यानि कि पहले गड़ी तो होती नहीं थी तो सर पे अगर सूरज आ जाए और आपकी परचाई ना आगे गिरे ना पीछे गिरे ना दाएंग रे ना पाएंग रे यानि कि आपकी परचाई जमीन में कहीं ना दिखाई दे सुरज बलगल ऐसा हो सर पे आए और तो उसके बाद में आपको भोजन नहीं करना है आपको मतलब भिक्को को भोजन नहीं करना है या उस दिन करने आया है उस दिन उपोसत का नियम है बाकी जो आम आदमी है उनके लिए नहीं है उनके लिए सिर्फ 5 सिल है ये 6 सिल उनके लिए नहीं है ना 7 वा है ना 8 वा है तो विकाल भोजन का मतलब है कि अगर उस धूप के बाद में यानि परचाई आगे हो गई तो फिर आपने भोजन नहीं करना है ऐसा नियम क्यों बनाया है ऐसा नियम इस ये बनाया है क्योंकि विपसना साधना जो लोग करते हैं या आप जब कभी विपसना साधना करने विपसना के सेंटर में जाएं या घर पे कभी साधना करके देखें आज कल वीडियो पर अविलेबल है तो आप ये पाएंगे कि अगर जादा खा लेता है यानि पेट भर लेता है पूरा 100 का 100% 5 रोटी की भूक है 5 खा लेगा तो बैठ नहीं सकता विपसना साधर नहीं करेगा तो टकार आएगी तो पेट में गरगर होगी भूक लगेगी तब भी विपसना नहीं कर सकता क्योंकि बीमार और भूक आदमी साधना तपस्या नहीं कर सकता ये भगवान बुद्ध ने अच्छी तरह से चेक कर लिया जब वो भूक से बिलकुल मरने वाले थे तब उन्होंने पहली बार कहा कि एक ऐसा सरीर जो बीमार भूका है वो साधना में रत नहीं रह सकता इसलिए उन्होंना खाया तो यहां जो विकाल भोजन है उस भोजन को कैत कहते हैं इसके अलावा विकाल भोजन में भोजन का चुकि बहुत सारा उन्होंने बताया है आपने ऐसा भोजन में नहीं करना है जो आपको अत्यादिक अलग तरह की उर्जा दे जिसको कहते हैं कि ऐसी तरंगे दे जो अगनी की तरंगे पैदा है फिर अगनी अगनी आएगी चारो तरफ जैसे आप अधरक्टा पानी पी के अगर मालो विपस्णा बैठते हैं तो आप ध्यान देंगे कि चारो तरफ गरम उर्जा रही है या गरम पानी पी के विपस्णा करेंगे तो आपको सरी में उर्जा उर्जा दिखाई देगी तो वो नेचुल नहीं रहेगी वो फिर क्या है कि आर्टिफिशल हो जाएगी इसलिए खाना मुलकु साधा और सिंपल खाना खाएं तो आपको विपस्णा साधना में आसानी रहेगी एक उन्होंने भोजन की मात्रा का बहुत ज़्यादा उधरन दिये हैं पूरे पाली के अंदर भिक्षों को लगातर बताया है कि एक व्यक्ती एक भिक्कु अगर भोजन की मात्रा नहीं जानता कि कितनी लेनी है तो वो निबान को प्राप्त नहीं कर सकता वो ध्यान को प्राप्त नहीं कर सकता वो धम नहीं सीख सकता इसलिए भोजन की मात्रा सारे विने में सबसे ज़्यादा important इसलिए है क्योंकि भोजन आपको रोज लेना है इसलिए विकाल भोजन को मना किया गया है विकाल भोजन से अलग रहना है विने के नियम से अलग रहना है ये उपुसत का खास दोर से नियम है बहुत से लोगों ने क्या किया बाद में क्योंकि जो उपवास है उसको कह दिया कि हम तो उपवास में हैं आज उपवास का मतलब फास्टिंग हो गया फास्टिंग का मतलब भूका रहना हो गया भूका रहना नहीं है Ф़اشٹنگ का मतलब है अपने घढ〉ब से निकल के उपवास करना है किसी भिक्यो कार, किसी भिहार में, किसी साला में किसी जहां उपवस्ट करते हैं वहाں जहां रहते हैं एक दिन उसको उपवास बोलते हैं और विकाल भुजन करना है तो ऐसा नहीं है कि आप पूरे दिन अन नहीं खाएंगे इसमें अन का और फल का कहीं कोई जिक्र नहीं है कुछ भी खाईए मगर खाना साधा होना चाहिए चाहे अन खाईए चाहे जल खाईए चाहे पदार्त खाईए चाहे खिच्डी खाईए कोई क्ती दिक्कत नहीं है. अबर आपके जो खाना है, उसकी मातरा कहता है, और उसरुस समय के बाद नहीं खाना है. और ऐसा नहीं है,weeneyनगे, कहाता हैं, कहनेगे कि आप व्यन किलोड फिल में आपको, कौलिटी है उसका कौई जिक्र नहीं है, सिर्फ quantity का जिक्र है और खाने के समय का जिक्र है और खाने की मात्रा का ध्यान है धन्यवाद team 22 पर सभी video book copyright free है आप अपने portal पर अपने youtube पर अपने facebook पर या किसी भी जो भी app है उस पर आप यहां से download करकर team 22 से या facebook से या मेरे page से कही से भी कोई भी video ले सकते हैं उसको download कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी add कर सकते हैं या अपनी comment रिक कर सकते हैं उस video का कोई भी part आप ले सकते हैं उसका print material भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें Team22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं, ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे, हमारा सिर्फ इतना काम होता ह कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखा कर या किसी को गिफ्ट कर कर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दिजीए हम दूसरा वीडियो बना कर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खूब लाब-डाप देगा धम आपको लाब देखा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सेनं गछामी ऊंगं स्ाइल गछामी उतियं पीधुद्धं सनं गछामी पूतियं पी धंवंग सर्मंग च्छानी, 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 पूतियं पी ध पी संदम सर्णं कच्छामी, ततियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी, ततियं पी दमम सर्णं कच्छामी, ततियं पी दमम सर्णं कच्छामी, ततियं पी संदम सर्णं कच्छामी,